Hello guys, welcome to our YouTube channel. दोस्तों, इस लॉकडाउन में बहुत सारा ऐसा क्वेश्चन आ रहा है कि उनका mixer grinder का ये जो circuit breaker है ये ख़राब हो गया है, तो अब इस circuit breaker को कैसे रिपेयर करें, क्योंकि लॉकडाउन का टाइम चल रहा है, सारा शॉप्स क्लोज है। तो ये circuit breaker जो कि फिफ्टीन रुपीज़ ट्वेंटी रुपीज़ का आता था और हम लोग रिप्लेस कर देते थे, अभी ये मिल नहीं पाएगा, तो ये प्रॉब्लम है। चीज़ तो बहुत छोटा सा है, बट अगर ये ख़राब हो जाता है तो कंप्लीट आपका mixer grinder काम करना बंद कर देता है और घर में इसका काम बहुत ज़्यादा रहता है, तो ये वर्क नहीं करेगा तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है। तो दोस्तों, इस circuit breaker को अगर आप रिपेयर करेंगे तो इसमें बहुत सारे पार्ट्स रहते हैं छोटे-छोटे, जो कि इस circuit breaker के ख़राब होने के बाद ही वो डैमेज हो जाता है। और वो पार्ट्स ऐसा नहीं है कि फिर आप उस पार्ट्स को खोजने जाएंगे तो आपको मार्केट में नहीं मिलेगा, क्योंकि छोटा सा पार्ट है ये, फिफ्टीन रुपीज़ ट्वेंटी रुपीज़ का आपको मिल जाता है, तो लोग कंप्लीट असेंबली ही रिप्लेस कर देते हैं, पार्ट्स आपको मिलेगा नहीं। और अगर जुगाड़ लगा के आप इस circuit breaker को रिपेयर कर भी लिए तो इसका जो वर्किंग रहेगा वो एक्यूरेसी रहेगा, वो सही रहेगा या नहीं रहेगा, इसका कोई गारंटी नहीं है। तो दोस्तों, मैं एक अल्टरनेटिव आपको बताऊंगा जिसका आप यूज सिर्फ इमरजेंसी में कीजिएगा और उसके हेल्प से आप circuit breaker डैमेज होने के बाद भी अपने mixer grinder को चला सकेंगे। तो सबसे पहला पॉइंट कि ये जो circuit breaker है इसका वर्क क्या होता है, जिन लोगों को पता नहीं है तो उनके लिए मैं बता दूं कि ये जो circuit breaker है ओवरलोड प्रोटेक्शन का काम करता है। सपोज आपने बहुत देर तक अपने इस mixer grinder को रन किया या उसमें बहुत ज़्यादा लोडिंग आपने दिया और इसका जो मोटर है वो बहुत ज़्यादा हीट हो गया और जलने ही वाला है वो, तो उसको जलने से बचाने के लिए यहाँ पे ये circuit breaker दिया रहता है। ये डिटेक्ट कर लेता है कि आपका जो मोटर है वो ओवरहीट हो रहा है और जलने ही वाला है, तो ये ट्रिप कर जाता है और जैसे ही ये ट्रिप करेगा आपका मोटर चलना बंद हो जाएगा। उसके बाद आपको थोड़ी देर के बाद थर्टी सेकेंड फोर्टी सेकेंड के बाद इसे इस आपको प्रेस करना है इस तरह से। जब आप प्रेस करेंगे तो ये नॉर्मल हो जाएगा और ये नॉर्मली काम करने लगेगा। तब तक आपका मोटर भी ठंडा हो जाता है और ये आपका कंप्लीट असेंबली आपका काम करने लगता है। बट कभी-कभी क्या होता है कि बार-बार ट्रिप होने से ये जो circuit breaker है ये डैमेज हो जाता है। अभी आप देखेंगे तो ये देखिए बहुत अच्छे से ये काम कर रहा है, बट कभी-कभी ये जब डैमेज हो जाता है तो ये आपका सही से प्रेस नहीं होता है। तो आप समझ लिए कि इसमें कोई प्रॉब्लम आ गया है। ये हेल्दी है अभी, ये mixer grinder का हेल्दी है, बट अगर सही से वो काम नहीं कर रहा, ये अंदर ही प्रेस्ड है, तो आप प्रेस कर रहे हैं फिर भी आपका मोटर नहीं चल रहा है, तो आपको समझ जाना चाहिए कि ये जो circuit breaker है ये ख़राब हो गया है। तो अब इसका अल्टरनेटिव क्या है अगर ख़राब हो गया है तो सबसे पहले मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे चार स्क्रू है, वन टू थ्री फोर। इस पैनल को मैं बाहर निकाल लेता हूँ। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि इसे कैसे हम लोग रिपेयर करते हैं। तो मैंने इसके बेस को ओपन कर दिया है और इस बेस को रिमूव करने के पहले आपको एक बार फिर से श्योर हो जाना है कि आपने प्लग रिमूव कर दिया है। जब भी ये आप काम करें तो आपको याद रखना है प्लग को आपको बाहर निकाल देना है, सेफ्टी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा ये ओपन हो गया। तो यहाँ पे एक चीज़ आप देखिए, ये जो आपका वायर आता है लाइन और न्यूट्रल, तो एक वायर आपका मोटर पे चल जाता है डायरेक्टली और दूसरा आपका ये स्विच होके जाता है। ये सेफ्टी स्विच का काम करता है। जब भी ये मोटर हीट होगा तो ये ट्रिप हो जाएगा और इस मोटर को सेव कर लेगा। तो अभी इमरजेंसी में मैं आपको बता रहा हूँ, ये मेथड आपको इमरजेंसी में यूज़ करना है जब आपके पास कोई ऑप्शन नहीं हो और आपको अभी जैसे लॉकडाउन का टाइम चल रहा है, ये स्विच मिलेगा नहीं, बट घर में आपको खाना बनाना ही है, इसका काम है ही, तो इस इमरजेंसी में बस आपको यूज़ करना है। तो इस दोनों वायर को आपको इस तरह से, ये नहीं कि आपको कट कर लेना है, इस दोनों वायर को आपको कनेक्ट कर लेना है। इस तरह से आपको कनेक्ट कर लेना है इसको। आपको बहुत ही सेफली इसको कनेक्ट कर लेना है। ये देखिए मैं इसे कनेक्ट कर ले रहा हूँ इस तरह से। ये देखिए इस तरह से आपको इसे कनेक्ट कर लेना है और इस तरह से इसे ओपन नहीं छोड़ना है, आपको इस पे टेपिंग कर लेना है। और जब आपका लॉकडाउन ख़त्म हो तो सबसे पहले आप ये circuit breaker वाला आप स्विच परचेज कीजिए और उसके बाद आप इसको रिप्लेस कीजिए। बहुत ही सिंपल है, मैंने बहुत सारे वीडियोस में बताया है कि कैसे इसे रिप्लेस करते हैं। जस्ट वो आपको नट ओपन करना है और उसको आप रिप्लेस कर सकते हैं विद इन टू थ्री मिनट्स। तो अभी इमरजेंसी में आप इसका यूज कर लीजिए, बट जैसे ही आपको ये स्विच मिले, आपका मार्केट ओपन हो, आप इसको टेप ओपन करके स्विच आप रिप्लेस कर दीजिए और ये अब काम करेगा, बहुत अच्छे से काम करेगा। तो अभी यहाँ पे ये जो स्विच है ये आपका कोई काम नहीं कर रहा है, तो आपका ये बेस आ गया इस तरह से। अब इसे हम लोग चला के देखते हैं कि यह कैसा काम कर रहा है। तो मैं इसमें सप्लाई दे रहा हूँ तो ये बहुत ही अच्छे से जैसे नॉर्मली काम करता था उसी तरह से ये काम करेगा।
बट इसमें एक प्रॉब्लम है, अभी इस mixer grinder में कोई भी सेफ्टी स्विच नहीं है। तो अगर इस बार आप इस पे बहुत ज़्यादा लोड देते हैं, बहुत देर तक मोटर आप रन करते हैं, तो इस बार इसका जो स्विच है वो ट्रिप नहीं करेगा, डायरेक्टली इसका मोटर ही जल जाएगा। तो आपको केयरफुल रहना है, आपको इस मोटर को मोर देन 20 सेकेंड नहीं चलाना है। एक बार आप जब रन कीजिए तो 20 सेकेंड के लिए आप रन कीजिए, उसके बाद इससे 20 सेकेंड का रेस्ट दीजिए, फिर से रन कीजिए। और 20 सेकेंड काफ़ी होता है, अगर आपको कुछ मसाला ये सब पीसना हो तो 20 सेकेंड मोर देन एनफ होता है। तो एक बार आप 20 सेकेंड रन कीजिए, फिर से थोड़ा सा रेस्ट दीजिए 20 सेकेंड, फिर उसके बाद रन कीजिए, तो इसका मोटर आपका सेफ रहेगा। प्लस एक बात आपको और ध्यान देना है कि ये जो आपका मोटर है वो वेल लुब्रिकेटेड है या नहीं। ये देखिए, मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए जिसमें मैंने आपको बताया कि इसके मोटर को कैसे लुब्रिकेट करते हैं। तो ये देखिए, इस तरह से ये फ्री होना चाहिए। अगर ये फ्री नहीं रहेगा तो समझिए कि आपका मोटर ओवरहीट होगा और बार-बार circuit breaker जो है इसीलिए आपका ट्रिप होता है और बाद में डैमेज हो गया। प्लस जो आपका जार भी रहता है, ये देखिए जार इसका है, ये देखिए ये कंप्लीटली फ्री होना चाहिए। होता क्या है कि लोग इस पर ध्यान नहीं देते हैं, ये फ्री नहीं रहता है, बहुत ही ज़्यादा हेवी रहता है और इसी की वजह से आपका मोटर पे लोडिंग बढ़ जाता है और वो बहुत ज़्यादा हीट होता है और आपका स्विच बार-बार ट्रिप होता है और फाइनली आपका स्विच ही डैमेज हो जाता है, जल जाता है। तो ये सब का आपको ध्यान देना है कि आपका जार का ये जो ब्लेड है ये फ्री होना चाहिए, इसका जो स्पिंडल है ये फ्री होना चाहिए, आपका मोटर का प्रॉपर लुब्रिकेशन होना चाहिए, फ्री रोटेट करना चाहिए। देखिए बहुत ही फ्री है। प्लस आपको ओवरलोडिंग नहीं करना है, एक ही बार में बहुत सारा सामान इसमें डाल के आप इसे ग्राइंड कर रहे हैं तो उस पर भी मोटर पे लोडिंग पड़ता है। तो ये सब बातों का आपको ध्यान देना है, लोडिंग ज़्यादा मत कीजिए तो आपका ये circuit breaker ख़राब ही नहीं होगा। और इन वर्स्ट केस अगर ख़राब हो जाता है तो आप इस तरह से इसे डायरेक्ट करके काम चला सकते हैं। एक बार फिर से मैं बता रहा हूँ, ये कोई आ, मतलब प्रॉपर मेथड नहीं है, ये एक तरह से जुगाड़ है। और जैसे ही आपको ये circuit breaker वाला स्विच आपका मिले, आपका मार्केट ओपन हो, आप इसे जल्दी से जल्दी रिप्लेस कर लीजिएगा। इमरजेंसी में इस तरह से आप काम चला सकते हैं, सेफ है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और ध्यान दीजिएगा, ज़्यादा देर तक आप मोटर मत चलाइएगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और आप भी अगर इमरजेंसी में होंगे तो mixer grinder को इस तरह से आप चला सकते हैं। दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक किया, अपने दोस्तों में शेयर किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस किया ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो आपके लिए बनाऊँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल सके और आप उसे सबसे पहले देख सकें। And at last thank you, thank you for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।